दोस्तों, आपको शायद मालूम होगा कि इस समय पूरे भारत देश में और ख़ास तौर से यूपी में काफ़ी ज़्यादा छापेमारी चल रही है। स्वास्थ्य विभाग द्वारा काफ़ी ज़्यादा जो है अपंजीकृत clinics, nursing home, ultrasound centre, pathology labs को सील किया जा रहा है और साथ साथ में Medical Store को भी सील किया जा रहा है, क्योंकि हमारे आपके क्षेत्र के जो भी CMO अधिकारी हैं वो तो छापेमारी कर ही रहे हैं और उनके साथ में Drug inspector भी घूम रहे हैं। मतलब CMO और Drug inspector एक साथ घूम रहे हैं और Medical Store पे भी छापे मार रहे हैं। अगर कुछ गलत एक्टिविटी पाई गई Medical Store पे तो उसको भी सील किया जा रहा है और चालक को जेल भेजा जा रहा है। तो दोस्तों, अगर आप डी फार्मा या फिर बी फार्मा करे हुए हैं, Medical Store चलाते हैं या फिर आपने किसी फार्मासिस्ट को हायर कर रखा है, तो आपको किन किन बातों का ध्यान रखना है जिससे आपका जो है मेडिकल सील नहीं हो, आपके ऊपर कोई कार्रवाई नहीं हो, कोई छापा नहीं लगे। तो इन कुछ मेन पॉइंट्स के बारे में हम आपको बताएंगे, क्योंकि हम एक खुद रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट हैं, तो हम आपको ऐसी जानकारी देंगे कि जिसकी वजह से आपके ऊपर कभी भी छापा नहीं लगेगा, आपका जो है Medical Store सील नहीं होगा। क्योंकि आपने वीडियो की, इस वीडियो की शुरुआत में ही देखा होगा कि हमने आपको कुछ फ़ोटो दिखाए हैं जिसमें Medical Store जो है सील किए गए हैं। तो आपको किन किन बातों का ध्यान रखना है जिसकी वजह से आपका जो है Medical Store सील नहीं हो, हम आपको पाँच पॉइंट बताएंगे। अगर ये पाँच पॉइंट आपने ध्यान में रखे तो आपके ऊपर कभी भी कोई कार्रवाई नहीं होगी, आपका Medical Store भी सील नहीं होगा, आप जो है आराम से अपना Medical Store चला पाएंगे। तो दोस्तों, वो कौन से पाँच पॉइंट हैं इस वीडियो की लास्ट में हम आपको बताएंगे, इसलिए हम आपसे विनती करते हैं कि इस वीडियो को आप आखिर तक देखना और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। दोस्तों दोस्तों आज से करीब 15-20 दिन पहले हमारे माननीय मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी, जो कि यूपी के मुख्यमंत्री हैं, इन्होंने एक डिसीजन लिया था, एक निर्णय लिया था, जिसमें इन्होंने कहा था कि यूपी के अंदर जितने भी अपंजीकृत क्लिनिक्स हैं, नर्सिंग होम है, अल्ट्रासाउंड सेंटर है, पैथोलॉजी लैब्स हैं, इन सबको सील किया जाए और चालक को जेल भेजा जाए। और साथ साथ में उन्होंने ये भी कहा था कि अनरजिस्टर्ड मेडिकल स्टोरों को और जो Medical Store ऐसे हैं जिनके ऊपर रजिस्ट्रेशन है और उसके ऊपर गलत एक्टिविटी हो रही है, कुछ इलीगल काम हो रहा है, उसको भी सील किया जाए। तो ऐसे में काफ़ी सारे Medical Store सील किए गए हैं, आप इमेज में देख सकते हैं। तो अगर आप भी दोस्तों Medical Store चलाते हैं, चाहे आप फार्मासिस्ट हैं या नहीं हैं, आप फार्मासिस्ट हैं, आपने डी फार्मा किया है, बी फार्मा किया है और आप Medical Store चलाते हैं, या फिर आप फार्मासिस्ट नहीं हैं, किसी फार्मासिस्ट को हायर कर रखा आपने और आप Medical Store चलाते हैं, तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसमें हम आपको पांच ऐसे पॉइंट बताएंगे, पांच ऐसी बातें बताएंगे, अगर जिसका आप ध्यान रखेंगे तो आपके Medical Store के ऊपर कभी भी छापा नहीं लगेगा, ना ही आपके ऊपर कोई कार्रवाई होगी। तो सबसे पहला जो पॉइंट है, सबसे मेन पॉइंट, वो आपको ये ध्यान में रखना है कि आपको अपने Medical Store पे किसी को भी दवा नहीं दे सकते, मतलब आप जो है प्रैक्टिस नहीं कर सकते। बहुत सारे क्या होता है कि अपने Medical Store पे स्टेथोस्कोप भी रख लेते हैं और स्पाइग्नोमेनोमीटर भी रख लेते हैं और शुगर चेक करने की मशीन भी रख लेते हैं, सब वहीं काउंटर पर रख लेते हैं। तो ये सब काम आप बिल्कुल नहीं करेंगे, क्योंकि फार्मासिस्ट को दवा देने का अधिकार नहीं होता। फार्मासिस्ट को सिर्फ प्रिस्क्रिप्शन, डॉक्टर के पर्चे से दवा देने का ही अधिकार होता है। तो आप जो है किसी को भी खुद से दवाई ना देंगे, आप सिर्फ प्रिस्क्रिप्शन से दवाई देंगे। फिर सेकंड पॉइंट है, दूसरा पॉइंट है, आपको पट्टी वगैरह नहीं करनी है। बहुत सारे क्या करते हैं कि चोट वोट लग जाती है तो Medical Store पर बैठ के ही पट्टी कराने लगते हैं। तो आपको बिल्कुल भी किसी की पट्टी नहीं करनी है, किसी के स्टिचेस नहीं लगाने हैं, ये सब आपको जो है सर्जरी का काम बिल्कुल नहीं करना है। और थर्ड पॉइंट में आपको ध्यान रखना है कि आपको एक्सपायर मेडिसिन और शेड्यूल एक्स की मेडिसिन, दोस्तों एक्सपायर मेडिसिन मतलब जिसकी डेट निकल गई हो, एक्सपायर हो, उसको आपको या तो मेडिकल से हटा देना है या फिर अलग उसे किसी बॉक्स में रख देना है। और शेड्यूल एक्स की मेडिसिन मतलब जो कि नारकोटिक मेडिसिन होती है, जो कि नारकोटिक नशे वगैरह में आती है, इन सारी दवाइयों को आपको जो है अपने Medical Store पे से हटा देना है, क्योंकि अगर आप Medical Store पे ये सब रखेंगे तो आपको शेड्यूल एक्स में लाइसेंस लेना होगा। शेड्यूल एक्स का क्या लाइसेंस होता है इसके बारे में हम आगे कभी वीडियो में आपको बताएंगे। तो अगर आपके पास शेड्यूल एक्स का लाइसेंस नहीं है तब जो है ये सारी मेडिसिन आप नारकोटिक हटा देंगे और एक्सपायर भी हटा देंगे। और चौथी बात जो आपको ध्यान में रखना है कि आप जो भी बिल दवाई दें, मतलब जो भी आप दवाई किसी पेशेंट्स को दें उसको बिल बना के दें। और अगर आप खुद दवाई लेकर आते हैं एजेंसी से तो आप जो है पक्का बिल लें वहाँ से, रफ एस्टिमेट नहीं लें, आप पक्का बिल लें जिस पे आपका जो है जीएसटी नंबर वगैरह और डीएल नंबर वगैरह हो, उस तरह का जो है आप बिल लें, पक्के बिल पे दवाई आप ख़रीदें। और पांचवी बात जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जो कि आपको ध्यान में रखनी है, वो कि फार्मासिस्ट का होना अनिवार्य है। अगर आप फार्मासिस्ट हैं और अब मेडिकल भी आप ही का है तो आपको वहाँ हर वक्त रहना चाहिए। और अगर आपने किसी को हायर किया है फार्मासिस्ट को तो उसको भी हर वक्त मेडिकल पे मौजूद होना चाहिए। ऐसा नहीं कि आपने उसका आ, को हायर कर लिया, उसका रजिस्ट्रेशन अपने पास लगा लिया और फार्मासिस्ट कहीं और घूम रहा है, कहीं और टहल रहा है, तो ऐसे में काफ़ी ज़्यादा दिक्कत हो जाएगी। तो ये कुछ कॉमन बातें हैं, बहुत सारे व्यूवर्स को मालूम नहीं होगी, तो इसलिए हमने वीडियो में बताई है आपको। तो इन सब बातों का ध्यान आप रखेंगे तो आपके ऊपर कभी भी छापा नहीं लगेगा, ना ही कोई कार्रवाई होगी। तो इन पांच बातों का अगर आप ध्यान रखेंगे तो आप जो है अच्छे तरीके से अपना Medical Store चला पाएंगे। तो दोस्तों हमने आपको ये छोटी सारी जानकारी साझा की है, हम खुद एक रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट हैं तो हमने आपको कुछ जेन्युइन जानकारी दी है जो आपके काफ़ी ज़्यादा काम आएगी। दोस्तों अगर आपको हमारी दी गई जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें। दोस्तों दोस्तों फिर मिलते हैं आपसे नई वीडियो के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।